तो finally Flipkart big billion day sale की डेट अनाउंस हो चुकी है। सेवेंथ ऑफ अक्टूबर से लेकर ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर तक ये सेल चलेगी। अमेजॉन की जो ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल है उसकी डेट भी कुछ इसी के आसपास रहने वाली है, उसकी डेट अभी तक नहीं अनाउंस हुई है। लेकिन इन सेल से पहले बहुत सारे नए स्मार्टफोन्स लॉन्च होंगे, लेकिन इतने सारे फ़ोन में से कौन से वो पर्टिकुलर स्मार्टफोन होने वाले हैं जिसका आप लोगों को वेट करना चाहिए और उनके अंदर ऐसे क्या क्या फीचर्स होने वाले हैं जिसकी वजह से बेसिकली आपको उनका वेट करना चाहिए, सबके बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। तो बेसिकली मैं आपको बताऊंगी top five best upcoming smartphones to buy in these sales. तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को। तो देखो, अभी रिसेंट टाइम्स में अगर आपने फ्लिपकार्ट का सेल पेज चेक किया होगा तो फ्लिपकार्ट ने पूरा का पूरा एक कैलेंडर रिवील कर दिया है जहां पर डेट्स के साथ जो कंपनीज अपने नए फ़ोन लॉन्चेस कर रही है उनको कुछ हद तक हिंट किया गया है। जैसे कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर को आप यहाँ पर देख सकते हो सैमसंग का बिग रिवील होने वाला है। और ये जो सैमसंग का बिग रिवील है ये most probably Samsung Galaxy F forty two का लॉन्च होगा यहाँ पर। और ये इसलिए भी काफ़ी हाई चांसेस है लॉन्च होने के क्योंकि काफ़ी पहले से ही ये phone Google Play console listing पर आ गया था, उसके बाद सैमसंग की वेबसाइट पर इसका सपोर्ट पेज लाइव चला गया था। तो हाँ, हिंट्स काफ़ी पहले से लग रहे हैं। इनफैक्ट इसके कुछ स्पेक्स भी बाहर निकल के आए थे, जैसे कि मीडियाटेक की डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड चिपसेट का प्रोसेसर होगा, ट्वेल्व फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट दिया जाएगा इस फोन के अंदर, full H D plus ninety hertz refresh rate वाली डिस्प्ले होने वाली है, लेकिन I P S L C D panel होगा मोस्ट प्रोबेबली। अगर अच्छी प्राइस में सैमसंग इस फोन को लॉन्च कर देता है then definitely अगर आपको फाइव जी के लिए फोन लेना है then आप इस फोन का आराम से वेट कर सकते हो। नेक्स्ट जो स्मार्टफोन है वो लॉन्च होगा फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को मोटोरोला की तरफ से। Moto Edge twenty Pro most probably इसका नाम होने वाला है क्योंकि ऑलरेडी मोटोरोला ने अपने ट्विटर पे इसको टीज करना शुरू कर दिया, कुछ तो प्रो करके वो टीज कर रहे हैं यहाँ पर। और अभी जो रिसेंटली मोटो ने मोटो एज ट्वेंटी लॉन्च किया है ना, कहीं ना कहीं ये उसका भी एक हायर वर्जन होगा। वो तीस हज़ार की प्राइस में लॉन्च हुआ था तो इसको आप बोल सकते हो ये कुछ थर्टी फाइव फोर्टी थाउजेंड के आसपास की प्राइस में लॉन्च होगा। आई I mean mean, इसको ऐसे ले सकते हो जो वन प्लस नाइन are जैसे स्मार्टफोन्स है ना, ये कहीं ना कहीं उसको कॉम्पिटिशन देगा यहाँ पर। और इसके अंदर स्नैपड्रैगन एट हंड्रेड सीरीज़ का चिपसेट होगा मोस्ट प्रोबेबली, तो स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी चिपसेट शायद से हमें यहाँ पर देखने को मिले। तो अगर आपको कोई ऐसा ही फ़ोन लेना है then अभी मत परचेज करना क्योंकि कंपटीशन में एक और फ़ोन लॉन्च हो रहा है मोटो एज ट्वेंटी प्रो, तो इसका ज़रूर से वेट करना। बाकी तो देखो, जब भी कभी सेल आती है ना तो अच्छे ऑफर्स के साथ साथ कई सारे ऐसे भी ऑफर्स होते हैं जो सिर्फ लूटने के लिए होते हैं, क्योंकि एट the end companies को भी अपना स्टॉक खाली करना है और उनको भी ये चीज़ काफ़ी अच्छे से पता है कि सेल आएगी, आप लोग फ़ोन परचेस करोगे, इसीलिए कुछ ना कुछ ऑफर्स वगैरह लगा के बहुत ही सारी बेकार डील्स होती हैं, उन चीज़ों में नहीं फंसना है। वैसे तो मेरे आने वाले आगे के वीडियोस में भी मैं आप लोगों को बताती रहूँगी कि क्या सही है क्या गलत है, बट फिर भी आप लोगों को अपनी तरफ से इन सारी चीज़ों का भी ध्यान रखना है। वैसे देखो, ऐसा नहीं है कि सारे नए स्मार्टफोन के लॉन्चेस सिर्फ फ्लिपकार्ट पर ही होने वाले हैं, अमेजॉन पर भी काफ़ी सारे नए लॉन्चेस हैं, जैसे कि Xiaomi की तरफ से Mi eleven Lite N E five G या फाइव जी एन ई, यार मैं बहुत कंफ्यूज होती हूँ इसके नाम में, लेकिन हाँ Xiaomi की तरफ से ये वाला फ़ोन लॉन्च होने वाला है। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर इसका डेट भी निकल के आ गया है। Snapdragon seven seventy eight G five G processor होगा यहाँ पर, काफ़ी लाइट, काफ़ी ज़्यादा स्लिम, जैसा Mi eleven Lite था ना, एक्चुअली में उतना ही स्लिम ये होने वाला है। बाकी मतलब फ़ोन वैसा ही होने वाला है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा पावरफुल फ़ोन होगा, एक फाइव जी स्मार्टफोन होगा, तो ये वाली चीज़ है। और इसको बताया जा रहा है काफ़ी एग्रेसिव प्राइस में लॉन्च किया जाएगा। मेरे अकॉर्डिंग ऑनेस्टली बताऊं तो Snapdragon seven seventy eight G जो अभी प्रोसेसर है ये हमें तीस हज़ार तक की प्राइस में मिलता है। अगर ये फ़ोन पच्चीस हज़ार तक की प्राइस में भी आता है ना मेरे अकॉर्डिंग, तब भी इसका प्राइस मेरे अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव होने वाला है। तो हाँ, ये तो एक फ़ोन आपकी लिस्ट में डेफिनेटली होना चाहिए जिसका आपको वेट करना ही करना है। वैसे यहाँ पर एक और चीज़ मैंशन कर दूँ कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर को Mi eleven Lite N E five G launch हो रहा है, लेकिन उससे पहले ही ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ सितंबर को आपको iQOO की तरफ से iQOO Z five देखने को मिल जाएगा और इसमें भी सेम चिपसेट होने वाला है। ये यहाँ पर मतलब वही Snapdragon seven seventy eight G chipset होगा, फाइव जी प्रोसेसर बेसिकली होने वाला है, मतलब फाइव जी बैंड्स का अच्छा खासा सपोर्ट देखने को मिलेगा। साथ ही में फ़ोन के अंदर L P D D R five RAM, U F S three point one storage type, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा है फ़ोन की परफॉर्मेंस पर, तो उस हिसाब से फ़ोन काफ़ी अच्छा होने वाला है। लेकिन काफ़ी जगह से ऐसा भी निकल के आ रहा है कि फ़ोन के अंदर एमोलेड पैनल नहीं होगा, I P S L C D display होगी with one twenty hertz refresh rate. Interesting लग रहा है, देखते हैं किस प्राइस में आता है। लेकिन हाँ, फॉर श्योर iQOO की तरफ से एक एग्रेसिव प्राइस में हमें फ़ोन देखने को मिलेगा, तो वेट करना तो बनता है। लेकिन पता है क्या, एक बहुत ही स्ट्रेंज चीज़ यहाँ पर हो रही है। अमेजॉन पर तीन फ़ोन के लॉन्चेस अभी तक निकल के आए हैं सामने, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग लॉन्चेस हैं। एक सत्ताईस को लॉन्च हो रहा है, एक उनतीस को लॉन्च हो रहा है। इसके बीच में जो डेट खाली है ट्वेंटी एट्थ ऑफ सितंबर, यहाँ पर भी एक फ़ोन का लॉन्च है जो है Samsung Galaxy M fifty two. And guess what, इसमें कौन सा प्रोसेसर है? वही Snapdragon seven seventy eight G chipset. I mean तीन फ़ोन कंटिन्यूसली लॉन्च हो रहे हैं, तीनों में सेम चिपसेट हमें देखने को मिल रहा है। बट ये जो Samsung Galaxy M fifty two है, ये आप बोल सकते हो जैसा Samsung Galaxy A fifty two S है ना, जो थर्टी सिक्स थाउजेंड की प्राइस में लॉन्च हुआ है, जिसका मैं रिव्यू भी कर चुकी हूँ, उसी की तरह ये फ़ोन होने वाला है। डिज़ाइन वाइज अलग होगा, एक आधा प्रीमियम फीचर शायद मिस हो जाए, जैसे कि वहाँ पर I P sixty seven की रेटिंग थी वो शायद यहाँ पर ना देखने को मिले। लेकिन A fifty two S thirty six thousand की प्राइस में लॉन्च हुआ था, ये जो फ़ोन है वो थर्टी के बिलो या फिर थर्टी थाउजेंड की प्राइस में लॉन्च होगा। तो हाँ, आपको काफ़ी एग्रेसिव प्राइस में ये फ़ोन देखने को मिलेगा, तो इसका तो वेट करना ही करना है। लेकिन अगर आप ए फिफ्टी टू एस भी कंसीडर करने का सोच रहे हो ड्यू टू प्रीमियम फीचर्स वगैरह, तो आपको इसका रिव्यू ज़रूर से चेकआउट करना चाहिए। मैं डिटेल में रिव्यू कर चुकी हूँ, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार ज़रूर से इसको देख लीजिएगा, क्योंकि जब सेल आएगी तो इस फ़ोन में भी अच्छे खासे डिस्काउंट्स तो डेफिनेटली मिलेंगे। बाकी इसके अलावा तो देखो रियलमी के जो दो स्मार्टफोन हैं वो कल ही लॉन्च हो जाएंगे। Realme Narzo fifty series के ये फ़ोन होने वाले हैं, लॉन्च कल होंगे, बट ऑब्वियसली जो इनकी पहली सेल है वो फ्लिपकार्ट के बीबी डे सेल में हमें देखने को मिलेगी। और यहाँ पर एक होने वाला है Realme Narzo fifty A, दूसरा होगा Realme Narzo fifty I. Fifty I को बोला जा रहा है कि ये काफ़ी सस्ता फ़ोन होने वाला है, मतलब कि एक एंट्री लेवल का स्मार्टफोन होगा जहाँ पर पाँच हज़ार एम एच की बैटरी होगी, एच डी प्लस रिजोल्यूशन के साथ आएगा। सेकंड होगा Realme Narzo fifty A, ये कहीं ना कहीं आप बोल सकते हो Redmi का जो टेन प्राइम अभी लॉन्च हुआ है और Infinix का जो Hot eleven S launch हुआ है उनको कंपटीशन देने के लिए आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर फ़ोन के अंदर फिफ्टी मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप वगैरह होगा, full H D plus resolution display के साथ आएगा। तो हाँ, काफ़ी सस्ते, काफ़ी एग्रेसिव प्राइस में Realme phone launch करता है, तो डेफिनेटली आपको इन फ़ोन का भी वेट करना है। बट खैर अभी बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन लॉन्च के बारे में, और ये लॉन्च होगा थर्टीएथ ऑफ सितंबर को Realme की तरफ से। Again I mean obviously Realme ही एक ऐसा ब्रांड है जो हर दस दस दिन में कुछ ना कुछ तो लॉन्च करता ही रहता है। तो इतनी बड़ी सेल वाला टाइम आ रहा है और Realme दो स्मार्टफोन लॉन्चेस में रुक जाए, ये तो इम्पॉसिबल है। तो जो अट्ठाईस सितंबर को फ़ोन लॉन्च होगा वो most probably Realme G T Neo two ही होने वाला है। मैं इसको लेके काफ़ी हद तक कंफर्म इसलिए भी हूँ क्योंकि Realme G T Neo two China में अभी अभी लॉन्च हुआ है, मतलब जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ तभी इसका लॉन्च हुआ है। और यहाँ पर Realme के सी ई ओ ऑलरेडी इसको टीज़ करना शुरू कर चुके हैं, ट्वीट वगैरह कर रहे हैं इसके रिगार्डिंग, पूछ रहे हैं क्या ये फ़ोन इंडिया में मिलना चाहिए, इसके रिगार्डिंग हैशटैग्स वगैरह चल रहे हैं, लीप टू नियो वगैरह। फ़ोन के अंदर वही Snapdragon eight seventy processor, AMOLED panel होगा, सिक्सटी फाइव what की चार्जिंग मिलेगी, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल के कैमरा सेटअप। तो हाँ, कुछ इस तरह का फ़ोन होगा और किस प्राइस में आता है देखते हैं। बट Realme अपनी एग्रेसिव प्राइस के लिए जाना चाहता है, तो डेफिनेटली अगर आप एक अच्छा फ़ोन लेना चाहते हो कम प्राइस में, then definitely आपको Realme के फ़ोन्स का तो वेट करना ही पड़ेगा उसके लिए। लेकिन ऐसा नहीं है सिर्फ इतने ही फ़ोन लॉन्च हो रहे हैं, और भी फ़ोन लॉन्च होंगे, बट मैंने आपको वही बताए हैं जो वैल्यू फॉर मनी होने वाले हैं और जिनका आपको डेफिनेटली वेट करना चाहिए। बाकी फ़ोन जो ऑलरेडी लॉन्च हो चुके हैं उन पर भी अच्छे खासे डिस्काउंट देखने को मिलेंगे। अभी कितना डिस्काउंट देखने को मिलता है, किस ऑफर में वो ऑलरेडी लॉन्च्ड हुए फ़ोन्स आपको देखने को मिलते हैं। इसके बारे में हम आने वाले वीडियोस में भी बात करेंगे, जहाँ पर ये भी बताऊंगी कि कौन से फ़ोन एग्जैक्टली में नहीं परचेज करना है। तो हाँ, आने वाले टाइम पर और भी सेल पर वीडियोस देखने को मिलेगी, चिंता मत करिएगा। लेकिन अभी के लिए I hope इस वीडियो ने कुछ तो सेंस बनाया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, किसी भी वे में हेल्पफुल लगा है तो लाइक ज़रूर से करिएगा। बाकी मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।